आज हम कुकर में बनाना देखेंगे paneer Hyderabadi की बहुत ही चटपटी और मज़ेदार सब्ज़ी, जो बनाने में काफ़ी आसान है, इंस्टेंट बनती है और कम समय में बनकर तैयार होती है। लेकिन स्वाद इसका इतना गजब का है कि आप होटल और ढाबे का स्वाद भूल जाएंगे। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुकर में हमें लेना है एक चम्मच देसी घी। इसमें डालेंगे हम दो हरी इलायची, चार से पाँच काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, तीन लौंग और तीन मैंने प्याज ली है। एक प्याज छोटी है तो साबुत ही डाल दी है। तीन हरी मिर्च डालेंगे और आधी शिमला मिर्च ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। लगभग आठ से दस कलियाँ लहसुन की, एक बड़ा टुकड़ा अदरक का और इसे ज़्यादा रिच फ्लेवर देने के लिए हमने कुछ टुकड़े काजू के भी डाले हैं। वैसे आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से फ्राई करना है तब तक जब तक प्याज में हल्का सुनहरी रंग नहीं आ जाता है। जैसे ही कलर चेंज होगा हमें इसमें एक ऐसी सीक्रेट चीज़ डालनी है जिससे इस सब्ज़ी में आपको क्रीम डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, हमने इसमें तीन से चार टुकड़े पनीर के डाले हैं जिससे जो सब्ज़ी है वो बहुत क्रीमी बनेगी। अब इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसका ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक कुक करेंगे। जब तक इसका प्रेशर डाउन हो रहा है हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो एक बोल में हमने लिया है गरम पानी, आपको गरम पानी ही लेना है और ये स्टेप हम क्यों कर रहे हैं मैं आपको आगे बताऊंगी। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। अच्छे से मिक्स करके इसे हमें ढक कर रखना है। तब तक लेंगे पैन, इसमें डालेंगे तेल। तो अभी हम तेल थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे और इसमें मैंने पनीर के दो बड़े पीस डाल दिए हैं। ये वज़न में 250 ग्राम पनीर है और इसे अच्छे से हमें गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। इस तरीके से फ्राई करने में पनीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसमें कच्चा फ्लेवर नहीं रहता है। अब इसे फ्राई करके हमें फ़ौरन इस हल्दी और नमक वाले पानी में डाल देना है, जिससे पनीर आपका ड्राई नहीं होगा और बहुत बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो इसे हम ढककर रख देंगे और कुकर को देख लेते हैं। तो प्रेशर डाउन हो चुका है दोस्तों और जो हमने सब्जियां डालकर सीटी लगाई थी ना, वो देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब दोस्तों हमें इसे एक मिक्सर के जार में डालना है, लेकिन ये अभी काफ़ी गर्म है तो हम इसे ऐसे ही डायरेक्ट नहीं पीसेंगे। लेकिन दोस्तों हम इसमें और भी चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर हरा धनिया डाला है और साथ ही डालेंगे बर्फ़ के टुकड़े। जी हाँ, बर्फ़ के टुकड़े डालेंगे तो ये तुरंत ठंडा हो जाएगा और आपको पीसने में आसानी हो जाएगी। गरम-गरम पीसते तो मिक्सर ख़राब हो जाती और साथ ही सारी जो पेस्ट है वो पूरी कुकिंग टॉप पर, वर्किंग टॉप पर आ जाती। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसका फाइन पेस्ट बना लिया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब दोस्तों कुकर में हमें लेना है दो बड़े चम्मच तेल। इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, साथ ही डालेंगे इसमें पेस्ट जो हमने अभी बनाई थी, लेकिन जीरे को अच्छे से चटकने के बाद ही पेस्ट डालिए और इसे थोड़ा सा भून लीजिए। तो यहाँ पर जैसे जैसे हम इसे भूनेंगे ना दोस्तों, अच्छे ये अच्छे से सारा जो ऑयल है वो सेपरेट होने लगेगा। इसके बाद सूखे मसाले डालेंगे तो मैंने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला डाला है। हल्दी मैंने इसमें नहीं ऐड की है। अब इन मसालों को भी अच्छे तरीके से मिक्स करना है और इसे ढककर थोड़ी देर के लिए पकने देना है। तब तक हम पनीर को पानी से निकाल लेते हैं। दोस्तों, अगर आप फ्राई करके डायरेक्ट सब्जी में पनीर के पीसेस डालते हैं तो पनीर बहुत ही च्यूई हो जाता है, खाने में वो रबर जैसा टेक्सचर आता है क्योंकि पनीर बहुत ड्राई हो जाता है। लेकिन पानी में से इसे निकाल कर जब आप कट करेंगे और सब्जी में डालेंगे तो वो इतना सॉफ्ट बन जाता है कि खाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और इसका टेक्सचर रबड़ जैसा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये देखिए दोस्तों, पनीर कितना सॉफ्ट हो चुका है और हल्दी और नमक की वजह से इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आ चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही शानदार ट्रिक है, आप इस्तेमाल कीजिए। चलिए दोस्तों, अब जो मसाला हमने भुनने के लिए रखा था वो देखिए कितने अच्छे से भून चुका है और कलर देखिए आप कितना शानदार है। और अच्छे से सारी चीज़ें भून जाने के बाद हम इसमें डालेंगे दही। दही आपको फ्रेश वाला डालना है, खट्टा दही नहीं डालना है। इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी, कितना स्मूथ हो चुका है। और अब इसमें डालेंगे हम पनीर के पीसेस, साथ ही डालेंगे थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और अब डालेंगे ये है लाल मिर्च जो मेरे गार्डन की है। जी हाँ दोस्तों, ये फ्रेश लाल मिर्च है। स्वाद अनुसार नमक भी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये सारी चीज़ें फटाफट बना ली है और ये paneer Hyderabadi की सब्ज़ी जब आप घर पर बना लेंगे ना, इतनी लाजवाब लगती है। आप प्लीज़ इसे बना कर देखना। मैंने इसे ढककर थोड़ी देर के लिए पका लिया है। अगर आपको ड्राई लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। और जैसे ये पक जाएगी ना, आप देखिए सारा ऑयल सेपरेट हो चुका है और ये कितनी शानदार सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। दोस्तों, अगर ऐसा फीचर होता ना कि इसे मैं फ़ोन से निकाल कर आपको टेस्ट करा सकती तो मैं सबको इसे टेस्ट कराती और आप सबसे पूछती कि सब्ज़ी का टेस्ट कैसा है, क्योंकि ये इतनी गज़ब की बनती है कि आपको ज़रूर घर पर ट्राई करना चाहिए। अब ये सब्ज़ी तो तैयार है, लेकिन मैं यहाँ पर एक तड़का दे रही हूँ। वैसे आप इस तड़के को नहीं भी देंगे तो भी चलेगा। तो देसी घी को अच्छे से गर्म करना है कोई स्टील के बर्तन में और इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और थोड़ा सा हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तड़के को डाल देंगे सब्ज़ी के ऊपर। लेकिन लहसुन अच्छे से भुनना चाहिए, कच्चा लहसुन नहीं होना चाहिए। और बस अब ये सब्ज़ी तैयार हो चुकी है दोस्तों।
जो हैदराबादी सब्ज़ी होती है ना, वो काफ़ी रिच, काफ़ी फ्लेवरफुल होती है। तो आप इसे बनाइए, इसे आप पराठे के साथ या रुमाली रोटी के साथ खाएंगे ना, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, जैसे मैं इसे एक सर्विंग बोल में निकाल रही हूँ, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रीमी है और सच में दोस्तों काफ़ी डिलीशियस ये रेसिपी है। तो इसे घर पर ज़रूर बनाइएगा और जब आप इसे खिलाएंगे ना, सब आपसे यही पूछेंगे कि आपने कौन से होटल से ये सब्ज़ी मंगवाई है। बहुत गज़ब का टेस्ट आता है। इसके ऊपर मैंने हरा धनिया और पनीर से गार्निश किया है और ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो कैसे लगी आज की रेसिपी, प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।